आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सिंपल रेसिपी लेके आई हूँ जो कि हम लेफ्ट ओवर इडली से बनाएंगे और या आप ब्रेक्फस में भी बना सकते हो या फिर एवनिंग स्नाक्स में भी बना सकते हो बहुत सिंपल है और एकदम फटफट बन जाती है तो चलिए फि सबसे पहले या पर मैंने इडली लिये है जो कि 7-8 इडली है मेरे पास तो इसके लिए फ्रेश इडली भी बना सकते हो या फिर आप बची हुई लेफ्ट ओवर इडली भी यूज कर सकते हो इसे इसे कट कर रहा है चार भाग में देखिए जैसे मैं कर रहे हूँ यहापे इडली कट करके तयार है अभी लेना है पैन में थोड़ा सा ओईल और तिल गरम हो जाएगा तो उसमें डालना है हाफ टीश्पून मस्टर सीट्स और दस से बारा करी लीज इसे अच्छी से तड़कने देना है कर लेंगे उसे एक मेडियम प्यास बारीक कटा हुआ और उसे अच्छी से सौते करेंगे अभी दिखिए प्यास को यहापे हमें ब्राउन नहीं करना है सिफ थोड़ा सा उसका कच्छापन निकालने तक पकाना है तो अभी इसमें डालेंगे एक टीश्पून जिंजर गाली का पेस्ट मिक्स कर लेंगे और इसका भी कच्छापन जाने तक इसे पका लेंगे देखिए हमारा प्यास इतना हलका हलका ब्राउन होने लगा है तो इसे और ब्राउन नहीं करना है तो यह टाइम पे अभी इसमें टोमाटो डाल देंगे बारिक कटा हुआ सब अभी अच्छे से मिक्स कर देंगे अभी इसमें डालेंगे मसाले हाफ टी स्कून रेड चिली पाउडर यह मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर इसकी है वन फोर्थ टी स्कून हल्दी पाउडर और एक टीबर स्कून पाव भजी मसाला सब को अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाले के साथ थोड़ा साम यह पर पानी डालेंगे जिससे टोमाटो सॉफ्ट होने में मदद होगी और अभी इसे टोमाटो पकने तक या फिर आप टोमाटो को थोड़ा सॉफ्ट होने तक रखना है देखिए मसाला अच्छे से भून गया है और अभी इसमें और थोड़ा सा पानी अड़ करेंगे यहाँ पर हम पानी क्यों आड़ कर रहे है क्योंकि यहाँ पर हमें इडली डालनी है तो इडली के अंदर वो थोड़ा सा सोप करने के लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा पानी आड़ कर रहे है तो चलिए अभी इसमें जो हमने इडली रखी ती कट करके वो डाल देंगे अभी डालेंगे नमक और अच्छे से इडली को मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे मसाला उसको कोट होना चाहिए अच्छे से चलिए दो मिनिट के लिए इडली को और पकाना है तो उसमें सारे मसाले का टीस्ट आ जाएगा आप इसे ढखके भी रख सकते हो दो मिनिट हो चुके है और अमारा इडली मसाला तेयार है उपर से थोड़ा साथ धनिया डालेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से और ये रेडी है खाने के लिए गर्मा गरम से सर्फ कीजिए कोकनेट चटनी के साथ या धनिया पुदिना चटनी के साथ आप इसे अराम से इंजॉई कर सकते हो बहुत टीस्ट लगता है और एकदम फटफट बन भी जाता है तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छे लगे तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए नॉटिफिकेशन बेल दबाना ना भोले साथ ही आप मुझे इंसुग्राम पे फॉलो कर सकते हो अंडरस्कोर फूड ट्रेल पे थैंक्स पो वाचेंग